फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम एक कंपनी का एनालिसिस करने जा रहे हैं। सो कंपनी का नाम आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ठीक है, Datamatics Global Service Limited. अब इसके बारे में हम आपको पूरा Fundamental और टेक्निकल दोनों एनालिसिस करके बताएंगे, जिसमें हम Fundamental में आपके quarter to quarter result, year to year result, balance sheet वगैरह, इन्वेस्टर वगैरह, टोटल चीज़ों को हम यहाँ पे कवर करेंगे। टेक्निकल में आपको चार्ट के ऊपर पूरा सपोर्ट असिस्टेंट वगैरह सब कुछ बताएंगे। सो आई होप कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे कि आपको अदर कोई वीडियो देखने की जरूरत ना पड़े। मैं इसके अंदर पूरा ही टोटल कवर कर लूंगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कंपनी के Fundamental से। Fundamental में हम देखें जैसे मार्केट कैप इसका अच्छा खासा तीन हजार आठ सौ बयासी करोड़ का दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस जो अभी चल रहा है वो छह सौ अट्ठावन रुपए का है। उसी के साथ कम, कम, जो कंपनी का पी है वो आप देखिए उन्नीस का दिख रहा है और इंडस्ट्री पी जो है वो आपका थर्टी सिक्स का दिखाई दे रहा है, जो कि हमेशा गुड साइन माना जाता है कि इंडस्ट्री पी से स्टॉक भी आपका कम होना चाहिए। सामने अगर डिविडेंड की बात करें तो थोड़ा बहुत कंपनी आपको डिविडेंड भी देती है। आर ओ आर की बात करें वो हमें अच्छा खासा यहाँ पे आप देखिए चौबीस का और अठारह का हमें दिखाई दे रहा है। सामने अगर कंपनी के डेप्ट की बात करें तो कंपनी के ऊपर किसी भी प्रकार कोई हैवी डेप्ट नहीं है। उसी के ऊपर अगर प्लेज की बात करें तो कंपनी ने किसी भी प्रकार का अपना हिस्सा प्लेज नहीं रखा है, जो कि गुड साइन है। और प्रमोटर होल्डिंग आपको फोर्टी परसेंट से ऊपर जाइए, जो कि सिक्सटी सिक्स परसेंट से ऊपर दिखाई दे रही है, जो कि गुड साइन है। और पेट्रोस की रेशियो जो हम सबसे ज्यादा देखते हैं वो है आपका एट। सो एट के ऊपर आपको लगभग दिखाई दे रहा है, तो सेवन एट नाइन हम सबसे बेहतर मानते हैं। अगर आपने ये रेशियो नहीं जानते हो, अगर आप ये रेशियो के बारे में सीखना चाहते हो, समझना चाहते हो, तो मैंने पूरा Fundamental Analysis का फ्री कोर्स बना रखा है। सो आप उस कोर्स को जाके चेक कर सकते हो, जिससे कि आप इसको डिटेल में समझ सकते हो। सो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा और ये वीडियो जब एंड होगा तब आपको वहाँ स्क्रीन पे दिखाई देगा। सो अब हम आगे बढ़ते हैं कंपनी के क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट पे। तो सीधा क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट पे आते हैं तो यहाँ पे आपको क्वार्टर टू क्वार्टर रिजल्ट दिखाई दे रहा है, जिसमें हम हर तीन क्वार्टर का रिजल्ट देखते हैं। तो सेल्स जो है पिछले तीन क्वार्टर का अगर हम चेक करें तो तीन सौ सेवेंटी थ्री करोड़ से बढ़कर ये आप देखिए चार सौ सोलह करोड़ गया था और जून के क्वार्टर में थोड़ा सा आपका डाउन हो गया तीन सौ इक्यानवे करोड़। उसी के सामने अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो वो भी आप देखिए फिफ्टी नाइन से एटी फोर गया था, जून के क्वार्टर में घटकर सिक्सटी एट हो गया। मार्जिन की बात करें तो वो भी आप देखिए दिसंबर से बढ़कर वो मार्च तक ट्वेंटी परसेंट हो गया था सोलह से, जबकि अगर हम जून की बात करें तो सत्रह परसेंट मार्जिन भी कम हुआ था। नेट प्रॉफिट की बात करें तो फोर्टी फाइव करोड़ से बढ़कर वो फिफ्टी एट करोड़ पहुंच गया था, सामने वापस वो घटकर फिफ्टी फाइव हो गया। ईपीएस की बात करें तो सेवन का ईपीएस बढ़कर दस पॉइंट तेरह हो गया था और ईपीएस वापस जून के क्वार्टर में घट गया था। तो इससे हमें पता चल रहा है कि जून का जो क्वार्टर है वो कंपनी का थोड़ा सा डाउन गया है, बट हम उसके साथ में ईयर टू ईयर को भी कंपेरिजन करके देखेंगे, जिससे हमें पता चले कि कंपनी का ईयर टू ईयर कैसे चल रहा है। यानी पिछले साल के मुकाबले कंपनी का सेल्स जो हम देखें तो पिछले तीन चार साल का अगर चेक करें तो बारह सौ करोड़ से बढ़कर चौदह सौ करोड़, अभी पंद्रह सौ तेईस करोड़, तो लगातार सेल्स तो बढ़ रहा है year to year. Operating profit की बात करें तो एक सौ चौरानवे करोड़ से बढ़कर दो सौ तिरसठ करोड़, गुड साइन। मार्जिन की बात करें तो सोलह परसेंट से बढ़कर सत्रह परसेंट, वो भी अच्छा है। और अगर नेट प्रॉफिट की बात करें तो एक सौ पचपन करोड़ से बढ़कर लगभग दो सौ करोड़ के बाद चला गया है, सो वो भी अच्छा गुड साइन माना जाता है। ईपीएस की बात करें तो छब्बीस का ईपीएस बढ़कर चौंतीस हो गया, जो कि सबसे बेटर है।
अगर हम इस हिसाब से देखें तो ईयर टू ईयर रिजल्ट कंपनी का बहुत ही शानदार और मजबूत आते हुए हमें दिखाई दे रहा है। अभी हम चेक करेंगे बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट से हमें पता चलेगा कंपनी का ओवरऑल बैलेंस बैलेंस शीट कैसे वर्क कर रहा है। तो शेयर कैपिटल अगर हम देखें तो हमेशा स्टेबल होना चाहिए। तो आप देखिए पिछले तीन चार साल से आप देखिए लगातार स्टेबल ही है, ट्वेंटी नाइन का दिखाई दे रहा है। कंपनी का जो रिजर्व होता है यानी इनकम, कंपनी जो प्रॉफिट कर रही है वो कितना कर रही है, तो यहाँ पे आप देखिए 600 करोड़ से प्रॉफिट बढ़ते हुए सीधा सीधा 1000 करोड़ चला गया, जो कि गुड साइन है। और आपका जो बोरोविंग है, लोन है या डेप्ट है, वो आपका हमेशा कम होना चाहिए। सो बोरोविंग का अगर हम देखें तो यहाँ पे 118 करोड़ का बोरोविंग था, जो लोन था वो घटाकर कंपनी ने केवल 21 करोड़ रह गया, जो कि कंपनी के लिए गुड साइन है। फिक्स एसेट्स की अगर बात करें तो कंपनी का लगातार फिक्स एसेट्स बढ़ना चाहिए। तो ये आप देखिए 200 करोड़ से बढ़कर 218 करोड़ तक पहुंच चुका है। उसी के सामने टोटल एसेट्स की बात करें तो 900 करोड़ से बढ़कर वो आपका बारह सौ इक्यासी करोड़ हो गया है। तो बैलेंस शीट हमें अच्छी और मजबूत दिखाई दे रही है और ईयर टू ईयर रिजल्ट भी हमें मजबूत और अच्छा दिखाई दे रहा है। अब हम सीधा इन्वेस्टर के ऊपर आ जाते हैं, जहां पे शेयर होल्डिंग पैटर्न क्या है वो हम देखेंगे। शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर प्रमोटर का हिस्सा अगर हम देखें तो अच्छा खासा 66% का प्रमोटर का हिस्सा अवेलेबल है। सामने एफआईआई की बात करें तो एफआईआई ने अपना हिस्सा तीन दो परसेंट से बढ़ाकर तीन परसेंट किया है। डीआई के पास नॉर्मल सा हिस्सा है और पब्लिक के पास बचा कुछ तीस परसेंट का हिस्सा है। इस हिसाब से हमने Fundamental Analysis को पूरा किया। जो अगर आपको समझ में आया हो, अच्छा लगा हो तो आप चैनल को करिए सब्सक्राइब, ताकि आपको ऐसे ही वीडियो देखने को मिले। अगर आप मार्केट में नए हैं तो हम पूरा एक बेसिक टू एडवांस का एक पूरा पूरा सीरीज ला रहे हैं, जिसमें हम बेसिक यानी मार्केट में अगर आप एंटर करना चाहते हैं, आपको नॉलेज नहीं है, तो वहां से लेकर प्रो तक, यानी आप कैसे एक प्रो ट्रेडर बन सकते हैं, वहां तक की पूरी सीरीज हमारी चल रही है। ऑलरेडी हम उसके ऊपर वीडियो बना चुके हैं, तो आप उस सीरीज को भी विजिट कर सकते हैं। जो ये वीडियो चल रहा है वो एंड होगा, उस समय आपको सीरीज दिखाई देगी ए टू जेड के नाम से। सो अभी हम इसको Technical Analysis करके देखते हैं। Technical Analysis पे आने से पहले मैं आपको इस कंपनी के बारे में थोड़ा बताना चाहता हूँ। अगर हम यहाँ से थोड़ा सा अगर बैलेंस शीट के आजू बाजू अगर आए तो बैलेंस शीट के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हो, बैलेंस शीट के बाद हम यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये आप यहाँ पे देख पा रहे हो, जो मैं थोड़ा सा हाईलाइट करके बताना चाहता हूँ, इस कंपनी ने आपको रिटर्न कितना बना के दिया है। तो सीएजीआर रिटर्न को अगर हम कंपैरिजन करें तो इसने पिछले दस साल के अंदर आप देखिए थर्टी एट परसेंट का सीएजीआर रिटर्न बना के दिया है। अगर एक कंपनी इतना परसेंट का रिटर्न बना के दे रही है, अगर उस कंपनी को आप अगर आईपीओ के टाइम से उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको कितना बड़ा वेल्थ बना के दे सकती है। सो एक कैलकुलेटर के ऊपर हम इसको एसआईपी कैलकुलेटर पे भी इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो मान लीजिए ऐसी कंपनी के अंदर कोई अगर स्टार्टिंग से ही टू थाउजेंड रुपए की एसआईपी कर रहा हो, तो दो हजार रुपए की एसआईपी करें और पिछले दस साल तक अगर हम इस एसआईपी को कंटिन्यू करें और हमें जो रिटर्न वहां पे मिला है वो थर्टी एट परसेंट का रिटर्न मिला है, तो उसको कैलकुलेट करने के बाद अगर हम जो अमाउंट को देख पा रहे हैं तो आप यहाँ पे देख लीजिए, हमने केवल इन्वेस्ट किया है दो लाख चालीस हजार रुपए। दो लाख चालीस हजार रुपए हमने दस साल में इन्वेस्ट किए, जो बनकर हो गए चौबीस लाख रुपए। तो ये कंपाउंडिंग का इफेक्ट होता है और अगर अच्छी कंपनी अगर आप सेलेक्ट कर पाए तो आप पैसे को ग्रो कर सकते हैं, स्टॉक मार्केट में आप पैसा बना सकते हैं। बट वो है कि आपको कंपनी को चूज करना आना चाहिए, Fundamental Analysis कैसे करें, Technical Analysis कैसे करें, तो आप उसके लिए हमारे चैनल को करिए फॉलो, सब्सक्राइब करिए, ताकि हम ये आपको सब डिटेल में समझाने वाले हैं।
अब हम आ जाते हैं Technical Analysis पे। तो यहाँ पे आप चार्ट देख पा रहे हो, वीकली चार्ट लगा रखा है, तो मैं इसको लाइन चार्ट में कन्वर्ट करता हूँ और आपको कुछ यहाँ पे ड्रॉ करके लाइन्स बताता हूँ। अभी ये लाइन चार्ट पे तो अगर हम यहाँ से देखें तो ये लगातार आपको यहाँ पे एक रेंज में दिखाई दे रहा है। तो अगर यहाँ से अगर हम एक लाइन को ड्रॉ करते हैं तो आप देखिए ये जो टाइम था वो 2004 से लेकर दो हज़ार, 2021, यानी लगभग लगभग इसने कितने साल तक, लगभग लगभग 10-12 साल तक इसने अगर देखें तो कितना हो गया 2004 से 20 23, तो 20 साल के बाद ये ब्रेकआउट आया। 20 साल के बाद जब ये ब्रेकआउट आया तो इसने यहाँ से अगर देखें तो इसने अभी तक जो हाई मारा है, अगर उसको हम कैलकुलेट करके देखें तो ब्रेकआउट के बाद इसने आपको जो रिटर्न बना के दिया 300% का रिटर्न आपको बना के दिया। ये ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ से वापस कंसोलिडेट किया इसने ऊपर और यहाँ पे वापस एक ब्रेकआउट आने वाला है। सो इसको हमने वापस कंसिडर किया। फिर से इस ब्रेकआउट को आने के बाद ये कंटिन्यू ऊपर की तरफ चल रहा है और अभी यहाँ पे एक आप देख पा रहे हो फिर से ये कंसोलिडेट हुआ है। सो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन को मैं ड्रॉ करता हूँ, ये ट्रेंड लाइन हमने यहाँ पे वापस बना दिया। अभी आप यहाँ पे देख पा रहे हो इस ट्रेंड लाइन का जब भी ब्रेकआउट आता है, अगर इसको मैं कैंडल पे कन्वर्ट करता हूँ तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे अभी इसका ये नहीं आया है, ब्रेकआउट नहीं आया है। जब ये ब्रेकआउट यहाँ से सक्सेसफुली ये वीकली कैंडल ऊपर क्लोज हो जाएगा उसके बाद इसके अच्छे खासे आपको टारगेट देखने को मिलेंगे। और नीचे की तरफ इसके रेसिस्टेंस और सपोर्ट की अगर बात करें, नीचे की तरफ से मेन जो सपोर्ट बन रहे हैं तो पहला सपोर्ट आपका जो बनके तैयार हो रहा है वो आपका ये वाला सपोर्ट आ रहा है और दूसरा जो सपोर्ट इसका स्ट्रांगली वर्क करेगा वो ये वाला सपोर्ट करेगा, क्योंकि इसमें दो बार ये जंप कर चुका है तो ये आपका दूसरा सपोर्ट बनेगा। और लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप स्टॉक रखना चाहते हैं तो वो आप रख सकते हैं, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल जब तक अच्छे रहते हैं कंपनी आपका अच्छा काम करके देगी, आपको प्रॉफिट बना के देगी। तो अभी हमने पूरा कंपनी के बारे में आपको समझाया, पर यहाँ पे एक Disclaimer है, हम किसी भी स्टॉक को आपको बाई या सेल करने के बारे में नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि आपको केवल एजुकेशन पर्पज से हम आपको फंडामेंटल Technical Analysis कैसे करते हैं, टेक्निकल कैसे करते हैं, सो हमने आपको वो समझाया। आप अगर बाई या सेल करते हैं तो अपने रिस्क पे करें। अभी अगर आपको आगे सीखना हो तो आप चैनल को पहले करिए सब्सक्राइब, ताकि आप हमारे साथ बने रहें। उसी के साथ आप जो हमारा प्लेलिस्ट है उसे भी देखिए और हमारे बाकी के वीडियो जो भी हमने ऑलरेडी प्लेलिस्ट बना रखे हैं हमारे चैनल पे, सो आप उसको विजिट करिए ताकि आप Fundamental Analysis भी सीख सकें और हम जो प्रो टू बिगनर का भी हम ऑलरेडी वीडियोस बना रहे हैं सो आप उसको भी फॉलो करिए तो आपको कुछ नॉलेज आपका बढ़ सकता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।